Hello everyone, welcome to apna campus. मैं हूं pushpendra yadav. तो डीयू का जो पीजी कोर्सेज का एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है उसको लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट आई है जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो उसके लिए प्लीज़ आप वीडियो को पूरा देखना, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। यहाँ पे आपको डीयू के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स फ्यूचर में आएंगी सब कुछ मैं आपको टाइम पे बताता रहूँगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं नोटिस को ओपन कर लिया है, आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें बताया गया है कि आपका जो एंट्रेंस एग्जाम है डीयू का, ये सेवनटीन्थ, एटीन्थ, नाइनटीन, ट्वेंटी और ट्वेंटी वन अक्टूबर को होगा। एग्जाम की टाइमिंग क्या होगी? तो एग्जाम यहाँ पे तीन शिफ्ट में होगा, शिफ्ट वन, शिफ्ट टू और शिफ्ट थ्री। शिफ्ट वन आपका होगा सुबह आठ बजे से लेकर दस बजे तक, शिफ्ट टू आपका होगा साढ़े बारह से ढाई बजे तक और शिफ्ट थ्री आपकी होगी शाम के पाँच बजे से शाम के सात बजे तक। तो ये तीन शिफ्टों में आपका एग्जाम होने वाला है। अब यहाँ पे अपडेट क्या आई है वो देख लेते हैं। तो इसमें नीचे आप जब आएंगे तो नीचे यहाँ पे आपको लिंक दिख जाएगा, इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करके अभी आपका एडमिट कार्ड तो आया नहीं है, फिर आपका सेंटर कहाँ पड़ेगा, कैसे पड़ेगा, आपको कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए बहुत सिंपल तरीका इन लोगों ने दिया है कि इन्होंने एक लिंक दे दिया है। उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग अपना जो एग्ज़ाम का सेंटर है, सिटी किस सिटी में आपका एग्ज़ाम पड़ने वाला है, वो चीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। अब कैसे देखना है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब एग्ज़ाम सिटी को देखने के लिए जो लिंक है वो मैंने आपको दे दिया है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा जो आपको अभी स्क्रीन पर दिख रहा है। अब यहाँ पे आप देखिए, आपको एंटर करना है अपना एप्लीकेशन नंबर, नीचे आपको डालना है अपना date of birth. Date of birth कैसे डालेंगे ध्यान रखना, पहले आपको ईयर डालना है, फिर आपको मंथ डालना है, फिर आपको डेट डालना है। उदाहरण के लिए जैसे आपका डेट ऑफ बर्थ है सोलह जून दो हज़ार एक, तो पहले आप डालेंगे अपना ईयर दो हज़ार एक, जून जून कौन सा महीना होता है, सिक्स महीना, तो जीरो सिक्स लिखेंगे क्योंकि सिंगल डिजिट है इसलिए आगे जीरो लगाएंगे, जीरो सिक्स। और डेट है सोलह जून तो आप सोलह लिख देंगे आगे। इसी तरह से आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखेंगे और नीचे यहाँ पे लिखा है लॉगिन, इस पर आप क्लिक करेंगे। इतना करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा, ऊपर आपका नाम लिखा होगा और नीचे यहाँ पे लिखा होगा D U E T twenty twenty two, ये लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद एडमिट कार्ड जैसे होता है सेम उसी तरह से एक पेज आपके सामने आ जाएगा और इसी में नीचे की तरफ यहाँ पे लिखा होगा सिटी ऑफ एग्जामिनेशन और उसके आगे आपकी सिटी यहाँ पे बताई गई है कि किस सिटी में आपका एग्जाम पड़ेगा। लेकिन ध्यान रखना ये आपका एडमिट कार्ड नहीं है, ये सिर्फ आपका एग्जाम की सिटी बताने के लिए यहाँ पे एन टी ए ने आपको ये लिंक दिया है। एडमिट कार्ड इसके बाद आएगा और एडमिट कार्ड जब आएगा तब मैं आपको वीडियो बना के इन्फॉर्म कर दूंगा। तो उसके लिए प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएगी। बाकी आपका जो एग्जाम का सिटी है वो कैसे देखना है वो मैंने आपको बता दिया, तो इस तरह से आप लोग अपनी एग्जाम सिटी देख सकते हैं। I hope यहाँ पे आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में।